केंदरी की नरेंद्र मोदी सरकार और अलफसंख्यकों के कल्यान के लिए लागातार काम कर रही है और प्रधानमंत्री जन आरोग योजना कोई मजभब देखकर नहीं लागू होता है यह कहना है भाजपा के नेताओं का और तमाम जो केंदरी मंत्री हैं लागातार यही कहते आपका नम क्या हुआ है अभी तो हम लोग हमारा चाचा जी है बहुत गारी भी थे इसलिए हम लोग इधर उधर खोजा कहा कैसे होगा हम लोग मेंडिका में होगा यक आद्मी भी भी फो शाल से किया के येर्टे खोज़ाल से ध्रश्मन भारत मैं अहीं काम किया आपको लाब मिला है यह बताए कि किस तरह से यह संभा हुआ आपको लाब मिला है आपको दस्तर सो भूग रहे थे भाट के लिए हुम बेंगलोर के हैं मेलीका में दिखा हैं विम्चु में दिखा हैं खलकाता दिखा हैं जो था उस अब खताम कर दिने लास्ट बचा थे हम ओभी एक महिना के लिए ड़क्तर हमको रिएट कर दिया था एक महिना में तुम कुछ कर लो नहीं तो जाने वाले हैं अब लगवचे को बोले कि इसे ऐसे बात हैं आपना पैसे कर चाहँ सरकारी पैसे करा अपना बैस करना थो अब हर दौर बिचना है तो अब कुछ आदमें बोल जाए कि ना मेडिका में से होता है और काड़ दहुरा बना वहाता है लड़का को लेकर आए अब ड़क्टर से बात किया है तो जहां हो जाए मगर तुम्हारा अब देर करना नहीं है तुमको एक दूदिन में करना है आई तुम घर जाओ तीन आदमी को मुष्षाब को मुसलमानों के लिए भी है सब के लिए बढ़ा है इसमें कोई जाती बादी नहीं हम लोग तो खुद मुधी जी का पाठी आज 20 साल से हम लोग जुड़े हूं है पाकूर में पाकूर अलपसंखा हम लोग महमुंदिरी में है इस लेकिन जब हमको पता चला आयुसमान भारत के बारे में नरेंदर मोदी जी ये स्कीम चालू किये हैं तो अचानक मनें एक एक चीज एक चीज हमारा वो बनता चला गिया गोल्डेन कार्ट बन गिया अचानक मेडिका में गये वहां पर ट्रीटमेंट एदम फॉरण डॉक्टर हमको बताए कि तुम्हारा हार्ट अटेक हो चुगा था तो हमारे पास बिल्कुल समय नहीं था तो जब हम मेडिका में पहुचे तो मेरा मेरा ट्रीटमेंट फॉरण सुरू हुआ और हम एकदम सांदार तरीके से हिल्डी हो गये और नरेंदर मोदी जी का हम बहुत अभारी हैं उनके लिए मेरे लिए मेरे पास एक रफी जी का एक सौंग याद आ गिया तो हम इतना हिल्डी है कि रफी सहाब का सौंग गा सकते हैं तो आके बताए जिहां ये वादियां ये फिजाए बुला रही है तुम्हें जितने लोग यहां पर हैं सब यहां पर नरेंदर जी का इंतियार में हैं अगर वो यहां पर उपस्तित होते तो बहुत खुसी होती लेकिन अगर वो यहां नहीं है तो उनके लिए ये शौंग है ये वादियां ये फिजाएं बुला रही है तुम्हें हरे के दिल की सदाएं बुला रही है तुम्हें ये वादियां ये ये मुसल्मान विरोधी सरकार ये कथन बिल्कुल गलत है क्योंकि जो पिछले सरकार जो नहीं कर सकी जो विरोधी सरकार थे वो जो काम नहीं कर सके वो मोधी सरकार किये और इतने अच्छी तरीके से किये कि इन्होंने कोई जात पात कोई धरम कुछ नहीं देखे मुसल्मान हिंदू सभी के लिए काम एक बराबर किये इसमें हम कोई चीज करनी सोचेंगे कि कोई भी कॉमनल फिलिंग्स इनके पास है ये सभूं के नेता हैं हम इनके लिए बहुत दौाएं करेंगे कि ये हमेशा अच्छी तरीके से मैडम कैसा लगा ये जब सुपस्त हुए आपके घर वाले बहुत खुसी लगा इसलिए कि हम बहुत परिसान थे पैसा भी नहीं था एक दम लाष्ट पोजिस्यन था दो हाड़ अटेक हो चुका था बहुत परिसान थे बहुत हम लोग को सहारा दिये मोदी जी के हम भोड़ भ स्यासत करने वाले लोगों ने मजभाओं की दिवारे खड़ी कर दी है लेकिन केंद सरकार की योजनाएं ये साबित करती हैं कि मजभवें आड़े नहीं आ सकती हैं योजनाओं के सायोगी उपेंदर के साथ असोकुमात मुखरसमवाद रांची